नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र प्रसाद और इस समय आप मेरे चैनल RAJPHOTOTECH को देख रहे हैं। इस एपिसोड में हम सीखेंगे कि Lightroom में graduated filter का कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है।
इस tutorial में हम सीखेंगे कि Lightroom में graduated filter को कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। लैंडस्केप फोटोग्राफी में एक समस्या खास तौर पर शाम या सुबह की फोटोग्राफी में आती है, वह यह कि लैंडस्केप की तुलना में स्काई बहुत अधिक ब्राइट रहती है और डिजिटल कैमरा का डायनेमिक रेंज बहुत कम होने के कारण अगर हम स्काई के हिसाब से एक्सपोजर सेट करते हैं तो लैंडस्केप डार्क हो जाती है और यदि हम लैंडस्केप के हिसाब से एक्सपोजर सेट करते हैं तो स्काई ओवर एक्सपोज्ड हो जाती है। ऐसे हालात में फोटोग्राफर्स graduated filter को लेंस के ऊपर लगाकर एक्सपोजर को सही करते हैं। graduated filter ऊपर से डार्क और नीचे की तरफ से ट्रांसपेरेंट रहता है और ब्लैक एरिया जैसे जैसे ट्रांसपेरेंट एरिया की तरफ जाता है वह ग्रेजुअली ट्रांसपेरेंट होता चला जाता है। अभी आप स्क्रीन पर विभिन्न रंगों के graduated फिल्टर्स को देख रहे हैं। लेकिन Lightroom में एक graduated filter टूल होता है जिससे कि आप वही इफेक्ट पा सकते हैं जो कि graduated filter लगाने से मिलता है। graduated filter Lightroom का एक अत्यंत ही पावरफुल टूल है जिससे हम इमेज के कुछ हिस्सों की एडिटिंग भी कर सकते हैं। हम स्क्रीन पर खुले तस्वीर पर graduated filter का प्रयोग करके देखेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यह इमेज ओवर एक्सपोज्ड है जिसके कारण स्काई में डिटेल नहीं है। इस फोटो की एडिट करने के लिए डेवलप मॉड्यूल को खोलें। यहाँ बेसिक एडजस्टमेंट में आपको exposure, clarity, saturation, white balance को ठीक करने के अनेक ऑप्शंस मिलेंगे। मान लें कि हम एक्सपोजर को कम करके स्काई की डिटेल्स निकालते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि पूरी इमेज ही डार्क हो जाती है, लेकिन हम लैंडस्केप में केवल स्काई को ही डार्क करना चाहते हैं। तो ऐसे हालात में हम graduated filter का उपयोग कर इस काम को अच्छी तरह कर सकते हैं। डेवलप मॉड्यूल में ऊपर दाहिनी तरफ मेनू बार में आपको graduated filter का आइकॉन मिलेगा। इसे क्लिक कर graduated filter के पैनल को खोल लें या यदि आप चाहें तो इसके शॉर्टकट एम का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। graduated filter के पैनल में भी आपको बेसिक एडजस्टमेंट पैनल की तरह एक्सपोजर, सैचुरेशन, क्लैरिटी, डिहेज आदि के स्लाइडर्स मिलेंगे।
लेकिन अंतर यह है कि यहाँ हम एक या अधिक एडजस्टमेंट को इमेज के किसी खास हिस्से पर प्रयोग में ला सकते हैं। आपको यह दिखाने के लिए कि यह फिल्टर किस तरह से काम करता है, मैं पहले एक्सपोजर स्लाइडर को बाईं तरफ खिसकाकर एक्सपोजर को कम कर देता हूँ। graduated filter सेलेक्ट करते ही आप देखेंगे कि कर्सर एक प्लस साइन में बदल जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब मैं इमेज पर माउस से क्लिक करके ड्रैग कर रहा हूं। आप देख सकते हैं कि एक सेंट्रल लाइन के दोनों ओर दो और लाइन बन गए हैं और एक्सपोजर का इफेक्ट टॉप से बॉटम की तरफ ग्रेजुअली फेड होता चला जा रहा है। अगर मैं लोअर लाइन पर इस हैंड आइकॉन को क्लिक कर ऊपर ले जाता हूं तो एक्सपोजर का फेडिंग कम हो जाता है और उसी तरह जब लोअर लाइन को ड्रैग कर मैं नीचे ला रहा हूं तो एक्सपोजर का ट्रांजिशन स्मूथ होता चला जा रहा है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आप इस सर्किल पर कुछ देर माउस रखेंगे तो आपको एक रेड ओवरले दिखाई देगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि graduated filter का असर किस किस स्थान पर पड़ा है। अगर आप माउस को मिडिल लाइन के साइड पर रखेंगे तो आप देखेंगे कि एरो डबल लाइन में बदल गया है। अब आप ड्रैग करके फिल्टर को रोटेट भी कर सकते हैं। मैंने अभी केवल एक्सपोजर स्लाइडर का graduated filter में उपयोग किया है, पर आप सैचुरेशन, डीहेज, क्लैरिटी, टेम्परेचर किसी भी स्लाइडर के इफेक्ट को प्रयोग कर अपना graduated filter बना सकते हैं। अगर आप फिल्टर के इफेक्ट को खत्म करना चाहते हैं तो डिलीट बटन दबा दें, इफेक्ट खत्म हो जाएगा। अब आपने graduated filter का उपयोग करना सीख लिया है तो अब आइए इस तस्वीर पर इसको इस्तेमाल करके देखें। इस तस्वीर में स्काई में बहुत कम डिटेल है, इसलिए डिटेल को उभारने के लिए मैं डीहेज फिल्टर का उपयोग करूंगा। मैं पहले डीहेज फिल्टर के अमाउंट को बढ़ा रहा हूं और उसके बाद graduated filter को अप्लाई कर रहा हूं। आप देख रहे हैं कि फिल्टर ने क्लाउड के डिटेल को अच्छी तरह निकाल दिया है। आप कैमरे में भी नेचुरल डेंसिटी graduated filter का उपयोग कर यह इफेक्ट पा सकते हैं। फिल्टर के इफेक्ट को ओरिजिनल फोटोग्राफ से तुलना करने के लिए बैकस्लैश बटन को दबा दें। आपको ओरिजिनल तस्वीर दिखने लगेगी, जिससे आप इस कन्वर्सन की तुलना कर सकते हैं।
लैंडस्केप में कलर graduated filter भी उपयोग में लाए जाते हैं। यहाँ क्लिक करें, आपके सामने एक कलर पैनल खुल जाएगा और यहाँ से आप कोई कलर चुनकर अपने graduated filter में उपयोग में ला सकते हैं। पर मुझे यह तस्वीर बिना कलर के ही अच्छी लग रही है, इसलिए मैं कलर का उपयोग यहाँ नहीं कर रहा हूँ। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि graduated filter ने मकान को भी डार्क कर दिया है, जो कि ठीक नहीं लग रहा है। पर चिंता मत करें, इसे भी ठीक किया जा सकता है। graduated filter के ऊपर यहाँ ब्रश लिखा दिख रहा है, इस पर क्लिक करें, इससे ब्रश का पैनल खुल जाएगा जो कि यहाँ दिख रहा है। यहाँ आप आवश्यकता अनुसार ब्रश की साइज, फीदर या फ्लो आदि को मन मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं। हम ब्रश को इरेज मोड में यूज करेंगे क्योंकि हम graduated filter के इफेक्ट को मकान पर से हटाना चाहते हैं, इसलिए यहाँ इरेज मोड पर क्लिक कर दें। ऑटो मास्क को भी क्लिक कर दें, इससे ब्रश ऑटोमेटिकली ऑब्जेक्ट के एज को पहचान लेगी और ब्रशिंग आसान और एक्यूरेट हो जाएगी। अब जिस एरिया पर से graduated filter के इफेक्ट को हटाना है वहां पेंट कर दें, जैसा मैं आपको यहां करके दिखला रहा हूं। आप देख सकते हैं कि इमेज अब पहले से अच्छी दिख रही है। एक बार फिर पहले और अब के परिवर्तन को बैकस्लैश बटन दबा के हम लोग तुलना कर सकते हैं। जरूरत के अनुसार आप एक से ज़्यादा graduated filter को भी प्रयोग में ला सकते हैं। आपको दिखाने के लिए मैं एक दूसरे graduated filter का उपयोग कर इमेज के निचले हिस्से को डार्क कर रहा हूं। इसके लिए इमेज के बॉटम से टॉप की तरफ फिल्टर को ड्रैग करें। आप देखेंगे कि इमेज अब पहले से अच्छी दिख रही है क्योंकि नीचे वाला हिस्सा थोड़ा सा डार्क हो गया है। अब आप अपनी किसी इमेज को खोलें और उस पर इस ग्रेजुएटेड टूल की प्रैक्टिस करके देखें। आशा है आपको यह tutorial पसंद आया होगा। अगले tutorial में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन मंगलमय हो।
आशा है ये tutorial आपको पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल्स देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए कृपया बेल आइकॉन को दबा दें। इस अंक में इतना ही। अब नए वीडियो के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। Good bye for now.